हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम राकेश वर्मा और मेरे यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं फिर आपसे अपनी एक ट्रिक शेयर करूंगा और ट्रिक रहेगी महानदी की 12 प्रमुख सहायक नदियों के नाम याद करने की ट्रिक पर। तो दोस्तों <clears throat> महानदी की हमने इसमें 12 प्रमुख नदियां ली हैं जिनको हम ट्रिक के माध्यम से याद करेंगे। तो सबसे पहले जान लेते हैं महानदी के बारे में कुछ महत्वपूर्ण सामान्य जानकारी। तो महानदी है छत्तीसगढ़ तथा उड़ीसा अंचल की सबसे बड़ी नदी है। प्राचीन काल में महानदी का नाम चित्रोत्पला चित्तोत्पला था और महानंदा एवं नीलोत्पला भी महानदी के ही नाम है। महानदी का उद्गम रायपुर के समीप धमतरी जिले में स्थित सिहावा नामक पर्वत श्रेणी से हुआ है। महानदी का जो प्रवाह है दक्षिण से उत्तर की ओर तरफ रहता है और सिहावा से निकलकर राजिम में यह जब पैरी और सोडुल नदियों, ये दोनों नदियों के नाम है पैरी और सोडुल नदियों के जल को ग्रहण करती है, तब तक विशाल रूप धारण कर चुकी होती है। ऐतिहासिक नगरी आरंग और उसके बाद सिरपुर में वह विकसित होकर शिवरी नारायण में अपने नाम के अनुरूप महानदी बन जाती है और दक्षिण से उत्तर की बजाय यह पूर्व दिशा में बहने लगती है और संबलपुर में जिले में प्रवेश लेकर महानदी छत्तीसगढ़ से विदा हो जाती है या विदा कर लेती है और अपनी पूरी यात्रा का आधे से अधिक भाग का वह छत्तीसगढ़ में बिताती है और सिहावा से निकलकर बंगाल की खाड़ी में गिरने तक महानदी लगभग 855 किलोमीटर की दूरी तय करती है या बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है सिहावा से निकलकर और यह सबसे ज़्यादा अधिक समय यहाँ पर छत्तीसगढ़ में निकालती है, लगभग 855 किलोमीटर। और इसका अनुमानित जो अपवाहित क्षेत्र है वह है एक लाख बत्तीस हजार सौ वर्ग किलोमीटर। अब बात करते हैं दोस्तों महानदी की सहायक नदियाँ। तो दोस्तों महानदी की जो सहायक नदियाँ हैं, उत्तर की ओर की सहायक नदी और दक्षिण की ओर की सहायक नदियों से <clears throat> सॉरी इस प्रकार हैं, उत्तर की ओर की से सहायक नदियाँ और दक्षिण की ओर की सहायक नदियाँ। तो उत्तर की ओर से जो छह प्रमुख नदियां ली हैं वह है शिवनाथ नदी, हसदेव नदी, बोराई नदी, मांड नदी, केलू नदी और इब नदी। और दक्षिण की ओर से जो सहायक नदियां हैं वह है दूध नदी, सिलियारी नदी, पैरी नदी, सोंडुर सोंडुर नदी, सूखा नदी और जोंक नदी। तो दोस्तों इसकी मैंने दो ट्रिक बनाई है। एक ट्रिक रहेगी उत्तर की ओर की जो सहायक नदियां हैं इन छह नदियों की, और दूसरी ट्रिक रहेगी दक्षिण की ओर की सहायक नदियां जो ये छह नदियां। इस प्रकार आपकी छह और छह बारह प्रमुख नदियों के नाम आपको दो ट्रिक के माध्यम से हो जाएंगे। तो ट्रिक को दोस्तों जानें, उसको समझें मैंने कैसी ट्रिक बनाई है। बहुत ही आसान ट्रिक बनाई है दोस्तों, आप दोनों ही ट्रिक सरल हैं, आपको दोनों ही ट्रिक से नदियों के नाम याद होंगे। एक बार आपको ध्यान से दोस्तों उत्तर की ओर और दक्षिण ओर की नदियां ध्यान से पढ़ लेनी है। शिवनाथ, हसदेव, बोराई, मांड, केलो, एव नदी, दूध नदी, सिलियारी, पैरी, सोडुर, सूखा और जोंग। अब देखिए पहली ट्रिक, पहली ट्रिक ये है उत्तर की ओर की सहायक नदियों की। ये जो ट्रिक है पहली उत्तर की ओर की सहायक नदियों की है। तो देखिए ट्रिक क्या है, एक सेंटेंस है छोटा सा सरल सा कि शिव ने हंस के माई से बुराई की। शिव ने हंस दिया है, इस वजह से माई से उन्होंने बुराई कर ली है। यह हुआ सेंटेंस का मतलब। इसको आप समझ के याद करें कि शिव ने हंस के माई से बुराई की या बुराई कर ली। अब देखिए हम इनसे नदियों के नाम कैसे बनाते हैं। उत्तर की ओर की सहायक नदियों के नाम। शिव से बन जाएगा शिवनाथ नदी, ने को साइलेंट रखेंगे क्योंकि वाक्य जोड़ने के लिए लिया है। हंस से हो जाएगा हसदेव नदी, के से हो जाएगा केलो नदी, माई के माँ से हो जाएगा मांड नदी, ई से हो जाएगा इब नदी, यहाँ से को साइलेंट रखेंगे। बुराई से हो जाएगा बोराई नदी और की को साइलेंट रखेंगे। तो दोस्तों देखा आपने, बहुत ही सरल सा वाक्य है और आपको छह नदियों के नाम याद हो जाएंगे। शिव ने हंस के माई से बुराई की, शिवनाथ, हसदेव, केलो, मांड, एब और बोराई नदी। अब चलते हैं दूसरी ट्रिक की तरफ और दूसरी ट्रिक रहेगी दक्षिण की ओर की सहायक नदियों की। यह भी दोस्तों बहुत आसान है। देखिए, जोसो का पैर दूध शिला में सूखा। जोसो कोई व्यक्ति है, उसका पैर है दूध शिला में सूख गया है। जोसो का पैर दूध शिला में सूखा। तो जोसो से देखिए कैसे नदियों के नाम बनेंगे दक्षिण की ओर की सहायक नदियों के। जोसो, जो से हो जाएगा जोंक नदी, सो से हो जाएगा सोंडुर नदी। पैर से, यहाँ का को साइलेंट रखेंगे, पैर से हो जाएगा पैरी नदी, दूध शिला से एक हो जाएगा दूध नदी, शिला से हो जाएगा सिलियारी नदी। मैं को साइलेंट रखना है, बाकी को जोड़ने के लिए लिए हैं दोनों। और सूखा से हो जाएगा सूखा नदी। जोसो का पैर दूध शिला में सूखा, जोंक, सोडुर, पैरी नदी, दूध नदी, सिला, सिलियारी नदी और सूखा नदी। तो देखा दोस्तों आपने, दोनों ही ट्रिक बहुत ही आसान है और इस दोनों ट्रिक से ही आपको बारह नदियों के नाम याद हो जाएंगे। तो आशा करता हूं दोस्तों आपको ये ट्रिक और वीडियो दोनों अच्छे लगे होंगे। अच्छे लगे हों तो मेरे वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.